नमस्कार दोस्तों, एक बार आपका फिर से स्वागत है आपके अपने इस यूट्यूब चैनल paramedical cracker पर। तो फ्रेंड्स, आज हम बात करेंगे उत्तर प्रदेश मेडिकल फैकल्टी लखनऊ के बारे में। तो बहुत सारे स्टूडेंट मेरे से क्वेश्चन करके, सर इसमें फ़ीस कितना होता है गवर्नमेंट और प्राइवेट कॉलेजों का, इसमें टोटल सीटें कितनी हैं, कौन कौन से कॉलेज हैं, यानी कि अपनी कितनी कौन कौन से कॉलेज में कितनी कितनी सीटें हैं और वो कितनी कितनी फ़ीस लेते हैं। तो बहुत सारे ये उनके डाउट थे, तो ये डाउट उनके थे, उनके लिए ये वीडियो बहुत ही इंपॉर्टेंट होने वाला है, इसलिए इस वीडियो को लास्ट तक देखें, ज़रा सा स्किप ना करें। अगर आप मेरे चैनल पहली बार जुड़ रहे हैं तो चैनल को मेरे को ज़रूर सब्सक्राइब कर लें। आपको उत्तर प्रदेश मेडिकल फैकल्टी से जुड़ी हुई हर एक इन्फॉर्मेशन आपको सबसे पहले paramedical cracker के माध्यम से आपको मिल जाएगी। फ्रेंड, जैसा कि आपको थंबनेल में दिखाई दे रहा है, आज का थंबनेल है fee structure and total seat. आपको फीस के बारे में बताया जाएगा और जितने भी कॉलेज प्राइवेट और गवर्नमेंट हैं उनका fee Structure के बारे में और टोटल सीट उसमें कितनी है, कितने कॉलेज हैं, कौन कौन से कॉलेज में कितनी कितनी सीटें हैं, ये आपका हमारा आज थंबनेल है, ये आपका टॉपिक रहेगा मेरा और इसमें आपको सारे जवाब मिल जाएंगे। तो आइए वीडियो को शुरू करते हैं। फ्रेंड्स, अब हम आ गए हैं इसके नोटिस पर, जैसा कि आपको स्क्रीन पर दिखाई दे रखा होगा। फ्रेंड्स, इसमें आप डिप्लोमा इन लैब टेक्नीशियन करना चाहते हैं तो आपके लिए गवर्नमेंट कॉलेज की सीटें हैं आपकी नाइन हंड्रेड सीटें हैं और प्राइवेट सीटें जो हैं आपकी है थ्री हंड्रेड थर्टी फोर इसकी सीटें हैं। अगर आप एक्सरे टेक्नीशियन करना चाहते हैं तो सिक्स हंड्रेड थर्टी नाइन इसमें गवर्नमेंट सीट है, टू हंड्रेड नाइन्टी फोर इसमें आपकी प्राइवेट सीटें हैं। Diploma in radiotherapy technician करना चाहते हैं तो इसमें सेवेंटी सिक्स सीटें हैं, आपकी नाइनटीन सीट जो है प्राइवेट कॉलेज की सीटें हैं। डिप्लोमा इन फार्मेसी करना चाहते हैं तो इसके लिए आपकी थ्री हंड्रेड गवर्नमेंट सीटें हैं और थर्टी नाइन आपकी प्राइवेट सीटें हैं। इसके अलावा K G I U K G M U King John Medical University आपके लिए thirty eight thirty eight seat लेके आता है प्रत्येक आपके डिप्लोमा के लिए। फ्रेंड, जैसा कि सारे इसमें डिप्लोमा के नाम है diploma in optometry, diploma in physiotherapy, diploma in O T technician, diploma in cardiology technician, diploma in dialysis technician, diploma in C T scan technician, diploma in M R I technician, diploma in sanitizing sanitation, diploma in emergency and trauma care technician, diploma in blood transfusion technician. ये इसके दस क्वेश्चन, ये ये आपके दस कोर्सेज हैं जिसमें प्रत्येक कोर्स में थर्टी एट थर्टी एट सीटें हैं। तो फ्रेंड्स, इसमें ओवरऑल की हम बात कर लेते हैं। अगर आपकी आपकी इन इनको सबको ऐड किया जाता है, जो गवर्नमेंट सीटें हैं आपकी nine hundred, six hundred thirty nine, seventy six और आपकी थ्री हंड्रेड इनको सी सीटों को काउंट कर किया जाता है, तो आपकी जो काउंट करने पर जो होना चाहिए काउंट करने पर इन सबको, तो आपकी उन्नीस सौ पंद्रह सीट आपकी गवर्नमेंट सीटें हो जाएंगी। आप प्राइवेट की सीटों को काउंट कर लेते हैं, इन वाली सीटों को काउंट करते हैं तो सिक्स हंड्रेड एट्टी सिक्स इसकी आपकी प्राइवेट सीटें हो जाएंगी। ये आपकी गवर्नमेंट सीटें हैं और ये आपकी प्राइवेट सीटें हैं। ये आपकी कौन सी हैं, प्राइवेट सीटें हैं।
तो फ्रेंड्स ये कुल मिला के अब देखा जाए तो आपको पता चल गया one thousand nine hundred fifteen जो सीटें आपकी गवर्नमेंट कॉलेज की हो गई और आपकी सिक्स हंड्रेड एट्टी सिक्स आपकी प्राइवेट कॉलेज की हो गई। अगर इन प्राइवेट और ये आपकी गवर्नमेंट सीटें मैंने बताई थी वन नाइन वन फाइव इसकी किसकी सीट हो गई, गवर्नमेंट सीट हो गई, और आपकी सिक्स हंड्रेड एट्टी सिक्स सीट आपकी मैंने प्राइवेट बताई है। फ्रेंड अगर इन दोनों को हम ऐड कर लेते हैं तो आपको ऐड करने पर इसमें कितना मिलेगा, two thousand six hundred one seat इसमें कुल सीटें हो जाती हैं। यानी कि आप उत्तर प्रदेश मेडिकल फैकल्टी में आप फॉर्म डालना चाहते हैं जो मेरिट के आधार पर होता है टेन प्लस टू में, यानी कि आपके हाई स्कूल में जितने मार्क्स आते हैं उसको जोड़ा जाएगा और आपके ट्वेल्थ में जितने भी मार्क्स आते हैं उसका परसेंटेज जोड़ा जाएगा। फिर इन दोनों को जोड़कर उनके आधार पर मेरिट बनाई जाती है। उसके अकॉर्डिंग आपको गवर्नमेंट और प्राइवेट कॉलेज उसी के अकॉर्डिंग होता है, जिसमें आपको कॉलेज को चॉइस फिलिंग लॉक करना पड़ता है। जो आपका नंबर मेरिट होगा अपने कितने भी इसमें चूज़ कर सकते हैं। जैसे आप इसमें शुरू के दो कॉलेज में आप लैब टेक्नीशियन करना चाहते हैं, उसके बाद आप फार्मेसी का भी डालना चाहते हैं, जितने भी कोर्स ऐड कर सकते हैं उसके बाद आप सबमिट कर देंगे तो वहाँ से अलॉटमेंट लेटर के जगह आपको पता चल जाएगा मेरिट के आधार पर आपको ये वाला कॉलेज मिला है और आपको ये वाले कॉलेज में आपको ये वाला कोर्स आपको अलर्ट हुआ तो आपको वहीं एडमिशन ले, लेने जाना पड़ेगा। तो फ्रेंड्स आप हमने बताया इस वीडियो में इसकी जो टोटल सीटें हैं two thousand six hundred one सीटें हैं, जिसमें से गवर्नमेंट सीट उन्नीस सौ पंद्रह हैं और private seat six hundred eighty six हैं। फ्रेंड्स इसके अलावा के जी एम यू जैसे मैंने बताया थर्टी एट सीट हैं और इसमें कोर्स जो कराता है वो टेन कराता है, टेन कोर्स हैं इसके अंदर जो मैंने अभी बताई ये टेन कोर्स हैं और इसकी गवर्नमेंट सीट ही हुई हैं उसमें तो थ्री हंड्रेड एट्टी सीट इसमें आपकी के जी एम यू अलग से कराता है। तो फ्रेंड इसका फीस का स्ट्रक्चर अलग होगा जो उसकी के जी एम यू की आपकी साइट पर मिल जाएगा कि कि उसमें कितनी फ़ीस ली जाती है। परंतु इसके अलावा जो हमारा ये कौन सा है उत्तर प्रदेश मेडिकल फैकल्टी है, उसका निर्धारित फीस स्ट्रक्चर के वो उनसे गवर्नमेंट वालों से इतना ही ले, लेंगे, उससे ज़्यादा वो नहीं ले सकते। प्राइवेट के लिए भी उसमें आपका फीस स्ट्रक्चर दिया है, परंतु प्राइवेट कॉलेज वाले अपनी मनमानी की करते हैं तो उसमें आपका उससे कुछ ज़्यादा ले सकते हैं, वरना जितना मेडिकल फैकल्टी ने निर्धारित किया है पर उतना वो नहीं लेते हैं। तो फ्रेंड्स अब आपको लेकर चलते हैं कि इसमें हम कितना फीस फीस स्ट्रक्चर रहेगा जो कि हमने बताया है आपको, और कौन से कॉलेज में आपको इस नोटिस के अकॉर्डिंग हम बताने वाले हैं। फ्रेंड जैसा कि मैंने बताया कि गवर्नमेंट जो आपका है, आप गवर्नमेंट गवर्नमेंट में आपको सीट चाहिए तो डिप्लोमा इन फार्मेसी का है चौबीस हज़ार रुपये प्रति वर्ष, दो वर्ष का होता है, चौबीस हज़ार रुपये पहली वर्ष में लिए जाएंगे और दूसरी वर्ष में चौबीस हज़ार रुपये लिए जाएंगे। इसके अलावा आपको यदि Diploma in X-ray technician, diploma in radiotherapy, diploma in laboratory technician, यानी कि एल टी रेडियोथेरेपी और आपका एक्सरे के आपको गवर्नमेंट मिलता है तो इसमें भी आपसे चौबीस रुपये फीस ली जाती है। कोई भी डाउट नहीं होना चाहिए। चौबीस हज़ार रुपये एक साल के जाते हैं इन चारों कोर्स में। इसके अलावा अगर आप प्राइवेट में मिल, मिलता है तो प्राइवेट की जो फीस है पैंतालीस हज़ार रुपये मेडिकल फैकल्टी ने निर्धारित की गई है, जो कि और दो किस्तों में आपकी चौ जो पैंतालीस है चौबीस हज़ार रुपये। अगर इसमें एक किस्त में आप दे सकते हैं एक्सरे टेक्नीशियन कोर्स में और रेडियोथेरेपी में, लेबोरेटरी टेक्नीशियन, अगर आपको इनमें से तीनों में से कोई भी प्राइवेट कॉलेज मिलता है तो आप दो बार में पैसे जमा कर सकते हैं, जिसमें से ये चौबीस हज़ार रुपये चौबीस हज़ार रुपये आपसे लिए जाएंगे। अगर आपको फार्मेसी में मिला है प्राइवेट कॉलेज तो आपको पैंतालीस हज़ार रुपये प्रतिवर्ष दिए जाएंगे। पैंतालीस हज़ार रुपये मेडिकल फैकल्टी ने बताया है, परंतु इससे ज़्यादा ही लेते हैं। तो समथिंग मैं बता दूँ पैंतालीस से लेकर साठ के बीच में आपसे प्राइवेट कॉलेज वाले वसूलते हैं। तो पैंतालीस से लेकर आप समझ सकते हैं, पैंतालीस हज़ार से लेकर आप समझ सकते हैं अगर आप करना चाहते हैं। फ्रेंड्स मैं आपको ये साफ साफ बता दूं, पैंतालीस हज़ार पे से लेकर आप समझ सकते हैं सिक्सटी थाउजेंड तक प्राइवेट कॉलेज में इतना वसूला जाता है। फ्रेंड्स ये प्राइवेट कॉलेज की बात मैंने बताई है, प्राइवेट कॉलेजों में इतना वसूला जाएगा। और आप गवर्नमेंट कॉलेज की है तो गवर्नमेंट के लिए आप चौबीस हज़ार रुपये प्रति वर्ष की आएगी। इसमें हॉस्टल इंक्लूड नहीं होता है, हॉस्टल बिल्कुल नहीं होता, आपको खुद ही लेना पड़ेगा रूम, वहीं लेके आप रह पाएंगे, इस कोर्स को कर पाएंगे। तो फ्रेंड्स लास्ट टॉपिक पर आ जाते हैं जिसमें हम सीटों की बात करने वाले हैं। जैसा कि आपको दिखाई दे रखा होगा, पहला जिसमें कॉलेज है मोतीलाल नेहरू, जो कि आपका इलाहाबाद में शासकीय गवर्नमेंट कॉलेज है, जिसमें आपकी फार्मेसी भी की सेवेंटी फाइव है, एक्सरे टेक्नीशियन की सेवेंटी फाइव है और आपकी जो लैब टेक्नीशियन है उसकी सौ सीटें हैं। तो फ्रेंड जिसमें बता दूं, पहले जो पिछली साल इसकी सीटें थी इन सब की जो सेवेंटी फाइव दिखाई दे रखा है, उन सब की पहले पिछली साल एक साल से इसमें सीटें बढ़ी हैं, जिसमें पंद्रह सीटें बढ़ी हैं। पहले इसमें सिक्सटी सीटें हुआ करती थी, इसमें भी सिक्सटी, और पहले इसमें थी एट्टी सीटें। जैसे लेबोरेटरी टेक्नीशियन में पिछले साल उसमें एट्टी सीटें, इसमें बीस सीटें बढ़ के आई हैं, यानी कि अब की बार सीटें इंक्रीज़ करी गई हैं। तो फ्रेंड्स आपको इस स्क्रीन पर दिखाई देगा, आपको एस एन मेडिकल कॉलेज में चाहिए, S S N medical college में चाहिए तो आपको पता है गवर्नमेंट कॉलेज है, जिसमें आपको फार्मेसी करना चाहते हो सेवेंटी फाइव सीटें इसमें हैं, एक्सरे टेक्नीशियन करना है तो सेवेंटी फाइव इसमें, हंड्रेड सीटें आपकी एल टी में है। B R D medical college Gorakhpur आपका ये आपका थर्टी एट सीट है आपकी एक्सरे टेक्नीशियन में और लेबोरेटरी टेक्नीशियन में। आपकी रेडियोथेरेपी और फार्मेसी के लिए इसमें सीटें नहीं हैं। M L V medical college Jhansi, ये आपका थर्टी एट सीट है और हंड्रेड सीटें आपकी लेबोरेटरी टेक्नीशियन में। G S U M medical college Kanpur, जिसमें सेवेंटी फाइव सीटें आपकी फार्मेसी की मिल जाएंगी और एक्सरे टेक्नीशियन की आपकी सेवेंटी फाइव मिल जाएंगी और आपकी हंड्रेड जो सीटें लैब टेक्नीशियन की मिल जाएंगी। जैसा मैंने बताया किंग जॉर्ज मेडिकल यूनिवर्सिटी आपकी seventy five X-ray technician, radiotherapy आपका थर्टी एट और हंड्रेड सीट आपकी एल टी में मिल जाएंगी। फ्रेंड जैसा कि देख सकते हैं, इसके अलावा जितनी मैंने बताई है तो शासकीय वाले आपके एल एल आर एम हो गया, उत्तर प्रदेश आपका ये सैफई वाला हो गया, डॉक्टर राम मनोहर लोहिया हो गया, राजकीय मेडिकल कॉलेज कन्नौज, राजकीय मेडिकल कॉलेज जालौन, राजकीय मेडिकल कॉलेज आजमगढ़, राजकीय मेडिकल कॉलेज अम्बेडकर नगर, शेख उल हिंद मौलाना अब्दुल हसन मेडिकल कॉलेज सहारनपुर, जे के कैंसर संस्थान आपका कानपुर में, ये जिसमें आप देख सकते हैं जे के संस्थान, इसमें कि आपको सीटों की संख्या दे रही है पच्चीस, इसमें आपकी एक्सरे की मिल जाएंगी, किसकी है, रेडियोथेरेपी की पच्चीस हैं और आपकी केवल पच्चीस इसमें रेडियोथेरेपी की पच्चीस सीटें हैं ओनली, किसमें आपका जे के कैंसर संस्थान वाले में। और इसके अलावा प्राइवेट कॉलेज जो है, प्राइवेट कॉलेज की संख्या भी काफ़ी है, आप देख सकते हैं। संतोष मेडिकल कॉलेज गाज़ियाबाद में, सरदार वल्लभ भाई पटेल लखनऊ का है, सुभारती मेडिकल कॉलेज ये है आपका institute of medical paramedical science, इसमें आपको देख सकते हैं इसमें सीटों की संख्या आपको इधर दे रखी है। और इसके अलावा career college of paramedical, T S Mishra medical college, या आप जितने भी कॉलेज हैं आप इसे रीड करके देख सकते हैं। और इसकी कॉलेज वाइज मैंने सीट भी बता दी किस कोर्स में कितनी सीटें हैं। तो फ्रेंड्स आ अब भी इसमें कोई डाउट हो तो मुझे कमेंट बॉक्स में बताएं, वरना आप मेरे से अधिक जानकारी के लिए मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में इंस्टाग्राम का लिंक और फेसबुक पेज का लिंक मैं दे दूंगा, तो आप वहां से फेसबुक और इंस्टाग्राम पर मुझे फॉलो कर सकते हैं, तो मैं वहां पे भी आपको बहुत कुछ जान जानने को मिल जाएगा। तो वीडियो कैसा लगा कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं। Thanks for watching and subscribe my channel.